C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तक Saamajik Evam Rajneetik Jeevan एक। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय एक, जिसका शीर्षक है Vividhta की समझ। पृष्ठ एक से पृष्ठ चौदह तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय Vividhta की समझ। पृष्ठ एक, इकाई एक, Vividhta. इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिखाए गए हैं। सबसे ऊपर वाले चित्र में एक वृद्ध व्यक्ति व्हीलचेयर पर बैठे हैं और उनके साथ दो बच्चे प्रसन्नता की मुद्रा में खड़े हैं। उसके नीचे वाले चित्र में पहाड़ी इलाका दिखाया गया है। उसके नीचे वाले चित्र में कुछ बच्चे एक बाग में खेलते हुए दिखाए गए हैं और सबसे नीचे वाले चित्र में समुद्री इलाका दिखाया गया है। पृष्ठ दो। पाठ की शुरुआती पंक्तियों पर ध्यान दीजिए। अपनी कक्षा में चारों तरफ नजर दौड़ाइए। क्या कोई ऐसा साथी है जो बिल्कुल आपकी तरह दिखती हो? यहां हमने सोच समझकर विशेषण और क्रिया के स्त्रीलिंग रूप का प्रयोग किया है जो पूरे पाठ में चलता है। शिक्षा में लड़कियों को समान स्थान और अवसर मिलें, इसके लिए कई स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं। एक तरीका यह भी है कि हम लिखते समय लड़कियों को सीधे संबोधित करें। यदि हम अभी तक की पाठ्य पुस्तकों को देखें तो उनमें पढ़ने वाले को हमेशा एक लड़का मानकर पुल्लिंग रूपों का ही प्रयोग किया जाता है।
ये मान लिया जाता है कि स्त्रीलिंग रूप उसी में शामिल है। यहाँ हमने भाषा की इस परिपाटी को बदला है। इस पाठ के अलावा हमने कुछ अन्य पाठों में भी स्त्रीलिंग रूप का प्रयोग किया है। पृष्ठ तीन, अध्याय एक, Vividhta की समझ। अपनी कक्षा में चारों तरफ़ नज़र दौड़ाइए। क्या कोई ऐसी साथी है जो बिल्कुल आपकी तरह दिखती हो? इस पाठ में आप पढ़ेंगी कि लोग एक दूसरे से कई मामलों में भिन्न होते हैं। वे न केवल अलग दिखते हैं, बल्कि वे अलग-अलग क्षेत्रों से भी आते हैं। उनके धर्म, Rehan-Sehan, खान-पान, भाषा, Tyohaar आदि भी भिन्न होते हैं। ये भिन्नताएँ हमारे जीवन को कई तरह से रोचक एवं समृद्ध बनाती हैं। इन भिन्नताओं के कारण ही भारत में Vividhta है। Vividhta या अनेकता हमारे जीवन को किस तरह बेहतर बनाती है? भारत इतनी विविधताओं वाला देश कैसे बना? क्या सभी तरह की भिन्नताएँ Vividhta का ही भाग होती हैं? चलिए कुछ उत्तर पाने के लिए हम इस पाठ को पढ़ते हैं। इस पृष्ठ के मध्य में तीन चित्र दिखाए गए हैं। ये तीनों चित्र बच्चों द्वारा बनाए गए हैं और इन तीनों चित्रों के माध्यम से अलग-अलग परिवेशों से आई बच्चियों के अलग-अलग रूप, रंग, उनके अलग-अलग पहनावे को प्रदर्शित किया गया है। आपकी उम्र के तीन बच्चों ने इन चित्रों को बनाया है। खाली बक्से में आप अपना चित्र बनाइए। क्या आपका चित्र अन्य तीन चित्रों जैसा ही है? हो सकता है कि आपका चित्र इन तीनों से बहुत भिन्न हो, जैसे कि ये तीनों चित्र भी आपस में एक दूसरे से नहीं मिलते हैं। ऐसा इसलिए कि हम सबका चित्रकारी करने का अपना-अपना एक तरीका होता है। जिस तरह हमारी चित्रकारी में भिन्नता है, उसी तरह हमारे रूप रंग, खान-पान आदि में भी भिन्नता है। पृष्ठ चार।
इस पृष्ठ पर आपसे कुछ जानकारी मांगी गई है। अपने बारे में जानकारी दीजिए। बाहर जाते समय मैं रिक्त स्थान पहनना पसंद करती हूँ। मैं घर में रिक्त स्थान में बात करती हूँ। मेरा पसंदीदा खेल रिक्त स्थान है। मुझे रिक्त स्थान के बारे में किताबें पढ़ना पसंद है। यहाँ जहाँ भी रिक्त स्थान दिया गया है, वहाँ पर आप अपना उत्तर लिखें। अपनी अध्यापिका की सहायता से ये पता कीजिए कि आप में से कितनी साथियों के जवाब एक जैसे हैं। क्या कक्षा में कोई ऐसी साथी भी है जिसकी सूची आपकी सूची से हूबहू मिलती है? शायद नहीं हो। हालाँकि ऐसा होगा कि कई साथियों के कुछ जवाब आपके जवाबों से मिलते जुलते होंगे। कितने साथियों को आपके जैसी किताब पढ़ना पसंद है? आपकी कक्षा के विद्यार्थी कुल मिलाकर कितनी भाषाएँ बोलते हैं? इनसे अब तक आपको यह अंदाज़ा हो गया होगा कि कई मामलों में आप अपनी साथियों की तरह हैं और कई मामलों में आप उनसे बिल्कुल अलग हैं। Dosti करना। क्या ऐसे Insaan से Dosti करना आपके लिए आसान होगा जो आपसे बहुत भिन्न है? अब हम आपको एक कहानी सुनाएँगे, इसे सुने और सोचें। मैंने इसे एक मज़ाक की तरह लिया। मज़ाक जो कि फटे पुराने कपड़े पहने उस छोटे से लड़के के लिए था जो जनपथ के भीड़ भाड़ वाले चौराहे की लाल बत्ती पर Akhbaar बेचता था। मैं जब भी वहाँ से साइकिल से गुजरता, वो अंग्रेज़ी का Akhbaar हाथ में लहराते हुए मेरे पीछे भागता। और उस दिन की सुर्खियों को हिंदी अंग्रेज़ी के मिले जुले शब्दों में चिल्लाकर सुनाता रहता। इस बार मैं पटरी के सहारे रुका और मैंने उससे हिंदी का Akhbaar मांगा। उसका मुँह खुला का खुला रह गया। उसने पूछा मतलब आपको हिंदी आती है? बिल्कुल, मैंने Akhbaar के पैसे देते हुए कहा।
क्यों? तुमने क्या सोचा? वो रुका। पर आप लगते तो बड़े अंग्रेज़ हैं। वो बोला, मतलब कि आप हिंदी पढ़ भी सकते हैं? हाँ, बिल्कुल पढ़ सकता हूँ। इस बार मैं थोड़ा अधीर होते हुए बोला, मैं हिंदी बोल सकता हूँ, पढ़ सकता हूँ और लिख भी सकता हूँ। मैंने स्कूल में दूसरे सब्जेक्ट यानी विषय के साथ हिंदी पढ़ी है। पृष्ठ पाँच। सब्जेक्ट? उसने पूछा। अब जो कभी स्कूल नहीं गया, उसको मैं क्या समझाता कि सब्जेक्ट क्या होता है? वो कुछ होता है। मैंने शुरू किया ही था कि बत्ती हरी हो गई और मेरे पीछे गाड़ियों के हॉर्न का शोर सौ गुना बढ़ गया। मैंने भी अपने आप को ट्रैफ़िक के साथ आगे बढ़ने दिया। अगले दिन वो फिर से वहाँ पर था। वो मुस्कुरा रहा था और मेरी तरफ़ हिंदी का Akhbaar बढ़ाते हुए उसने कहा, भैया, आपका Akhbaar. अब बताइए, ये सब्जेक्ट क्या चीज़ है? अंग्रेज़ी का ये शब्द उसकी जबान पर अजीब लग रहा था। ऐसा लगा मानो अंग्रेज़ी में सब्जेक्ट शब्द का जो दूसरा अर्थ है, प्रजा, उस अर्थ में वो उसका प्रयोग कर रहा है। ओह, ये कुछ पढ़ाई लिखाई से संबंधित है, मैंने कहा। उसके बाद चूँकि बत्ती लाल हो गई थी, सो मैंने पूछा, तुम कभी स्कूल गए हो? कभी नहीं, उसने जवाब दिया। फिर बात बढ़ाते हुए उसने गर्व से कहा, मैं जब इतना ऊँचा था, तभी से मैंने काम करना शुरू कर दिया था। उसने मेरी साइकिल की गद्दी के बराबर अपने आप को नापा। पहले मेरी माँ मेरे साथ आती थी, लेकिन अब मैं अकेले ही कर लेता हूँ। अभी तुम्हारी माँ कहाँ है? मैंने पूछा। पर तब बत्ती हरी हो गई और मैं चल पड़ा। मैंने उसे अपने पीछे कहीं से चिल्लाते हुए सुना, वो मेरठ में है और उसके साथ बाकी ट्रैफ़िक के शोर गुल में डूब गया।
मेरा नाम समीर है, उसने अगले दिन कहा और बड़े शर्माते हुए मेरा नाम पूछा। आपका नाम? यह तो बड़े आश्चर्य की बात थी। मेरी साइकिल डगमगाई। मेरा नाम भी समीर है, मैंने बताया। क्या? उसकी आँखें एकदम से चमक उठी। हाँ, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हें पता है, समीर का अर्थ है हवा, पवन। और पवन पुत्र कौन है जानते हो ना? हनुमान। तो अब से आप समीर एक और मैं समीर दो, उसने खूब खुश होते हुए कहा। हाँ ठीक है, मैंने जवाब दिया और अपना हाथ आगे बढ़ाया। हाथ मिलाओ समीर दो। उसका छोटा सा हाथ मेरे हाथ में एक नन्ही चिड़िया की तरह समा गया। मैं साइकिल चलाकर आगे बढ़ चुका था, पर उसके हाथ की गर्माहट अब तक महसूस कर रहा था। अगले दिन उसके चेहरे पर उसकी चिर परिचित मुस्कान नहीं थी। मेरठ में बड़ी गड़बड़ हो गई है, उसने कहा। वहाँ दंगों में बहुत लोग मारे गए हैं। मैंने मुख्य Akhbaar की सुर्खियों की तरफ़ देखा। बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था, सांप्रदायिक दंगे। लेकिन समीर, मैंने शुरू किया ही था। मैं मुस्लिम समीर हूँ। वो बोल पड़ा, और मेरे सभी लोग मेरठ में हैं। उसकी आँखें भर आईं जब मैंने उसके कंधे पर हाथ रखा। उसने नज़र ऊपर नहीं उठाई। समीर एक और समीर दो में कोई तीन अंतर लिखिए। क्या ये अंतर उन्हें दोस्त बनने से रोक पाए? पृष्ठ छह। अगले दिन वो चौराहे पर नहीं था। न उसके अगले दिन वो दिखा और न आगे फिर कभी। अंग्रेज़ी या हिंदी का कोई Akhbaar मुझे नहीं बता सकता कि मेरा समीर दो आखिर कहाँ गया।
पोइली सेन गुप्ता की कहानी द लाइट्स चेंज्ड पर आधारित। जहाँ समीर एक को अंग्रेज़ी ज़्यादा अच्छी आती है, वहीं समीर दो हिंदी बोलता है। हालाँकि दोनों की भाषाएँ अलग हैं, फिर भी दोनों एक दूसरे से बात कर पाए। उन्होंने इसके लिए प्रयास किया, क्योंकि उनके लिए बात करना महत्वपूर्ण था। समीर एक और समीर दो की धार्मिक व सांस्कृतिक पृष्ठभूमियाँ भी अलग हैं। जहाँ समीर एक हिंदू है, वहीं समीर दो मुसलमान है। दोनों में Dosti हुई क्योंकि दोनों Dosti करना चाहते थे। खान पान पहनावा, धर्म, भाषा आदि की ये भिन्नताएँ Vividhta के पहलू हैं। अपनी विविध धार्मिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमियों के अलावा समीर एक और समीर दो कई अन्य मामलों में भी एक दूसरे से अलग थे। उदाहरण के लिए समीर एक ने स्कूल में पढ़ाई की थी, जबकि समीर दो Akhbaar बेचता था। समीर दो को स्कूल जाने का मौका मिला ही नहीं। आपने संभवतः अपने इलाके में ऐसे कई लोगों को देखा होगा जो गरीब हैं और जिनकी भोजन, घर और कपड़े की जरूरतें भी पूरी नहीं हो पाती। ये फ़र्क उस फ़र्क से अलग है जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा। ये Vividhta का रूप नहीं है, बल्कि गैर बराबरी का रूप है। गैर बराबरी का मतलब है कि कुछ लोगों के पास न अवसर हैं और न ही ज़मीन या पैसे जैसे संसाधन जो दूसरों के पास हैं। इसीलिए गरीबी और अमीरी Vividhta का रूप नहीं है। ये लोगों के बीच मौजूद असमानता यानी गैर बराबरी है। जाति व्यवस्था असमानता का एक और उदाहरण है। इस व्यवस्था में समाज को अलग-अलग समूहों में बांटा गया। इस बंटवारे का आधार था कि लोग किस-किस तरह का काम करते हैं। लोग जिस जाति में पैदा होते थे, उसे बदल नहीं सकते थे।
इस पृष्ठ पर नीले रंग के बक्से में आपसे कुछ पूछा गया है। उन त्योहारों की सूची बनाइए जो हो सकता है कि समीर एक और समीर दो मनाते हों। समीर एक रिक्त स्थान, समीर दो रिक्त स्थान। क्या आप ऐसी किसी परिस्थिति के बारे में सोच सकती हैं जब आपने उससे Dosti की जो आपसे बहुत अलग हो? इसका वर्णन एक कहानी के रूप में कीजिए। समीर दो स्कूल क्यों नहीं जाता था? आपकी राय में अगर वो स्कूल जाना चाहता तो क्या जा पाता? क्या ये सही है कि कुछ बच्चे स्कूल जा पाते हैं और कुछ जा ही नहीं पाते? इस पर चर्चा करें। पृष्ठ सात। उदाहरण के लिए, अगर आप कुम्हार के घर में पैदा हो गईं तो आपकी जाति कुम्हार ही होती और आप बस वही बन सकती थीं। कोई व्यक्ति जाति से जुड़ा अपना पेशा भी नहीं बदल सकता था। इसलिए उस ज्ञान के अलावा किसी अन्य ज्ञान को हासिल करना जरूरी नहीं समझा जाता था। इससे गैर बराबरी पैदा हुई। आप इस बारे में अगले अध्यायों में जानेंगे। Vividhta हमारे जीवन को कैसे समृद्ध करती है। जैसे समीर एक और समीर दो दोस्त बने, ठीक वैसे ही आपकी भी सहेलियां होंगी जो आपसे बहुत अलग होंगी। आपने शायद उनके घर में अलग तरह का खाना खाया होगा, उनके साथ अलग Tyohaar मनाए होंगे, उनके कपड़े पहनकर देखे होंगे और थोड़ी बहुत उनकी भाषा भी सीखी होगी। यहां एक नीले बक्से में आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। सूची बनाइए कि आपने भारत के अलग-अलग प्रांतों के कौन से Vyanjan खाए हैं। अपनी MatrBhasha के अलावा उन भाषाओं की सूची बनाइए जिनके आप कुछ शब्द भी जानती हैं। आपको शायद तरह-तरह के जानवरों, रानियों, साहसिक घटनाओं या भूतों की कहानियां पसंद होंगी। संभव है कि आपको खुद कहानी बनाना भी पसंद होगा। एक अच्छी कहानी पढ़ने से हमेशा खुशी मिलती है। उसको पढ़कर और ज्यादा कहानियां बनाने के लिए नए-नए विचार मिलते हैं।
जो लोग कहानियाँ लिखते हैं, वे विभिन्न स्रोतों, किताबों, वास्तविक जीवन और कल्पना से प्रेरणा लेते हैं। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। सबसे ऊपर वाले चित्र में आकाश में उड़ने वाला कालीन दिखाया गया है और उस पर तीन पात्र बैठे हुए दिखाए गए हैं। सबसे आगे एक छोटा बच्चा बैठा है जो नीचे देख रहा है। बीच में एक वृद्ध महिला बैठी हैं जो अत्यंत प्रसन्न मुद्रा में अपने हाथ ऊपर किए हैं और उनके पीछे मुस्कुराता हुआ एक बंदर बैठा है। उसके नीचे वाले चित्र में दो पक्षी अपने घोंसले के पास दिखाए गए हैं। उनके घोंसले में मादा पक्षी द्वारा दिए गए अंडे दिखाए गए हैं। कुछ लोग जंगल में जानवरों के नज़दीक रहे और उन्होंने जानवरों की Dosti व लड़ाइयों के बारे में कहानियाँ लिखीं। कुछ अन्य लोगों ने राजा रानियों के वृत्तांत पढ़कर प्यार और सम्मान के किस्से लिखे। कुछ ने अपने बचपन की यादों में गोते लगाए, स्कूल और दोस्तों की मधुर यादों से निकालकर कुछ साहस की कहानियाँ लिखीं। पृष्ठ आठ। कल्पना कीजिए कि जिनकी कहानियाँ आपने सुनी या पढ़ी हैं, उन सभी कहानीकारों या कहानी सुनाने वालों को ऐसी जगह पर रहना पड़े जहाँ लोग केवल दो ही रंग के कपड़े पहनते हों, लाल एवं सफ़ेद। एक तरह का खाना खाते हों, शायद आलू। समान रूप से केवल दो पशु पक्षी को ही पालते हों। उदाहरण के लिए हिरण और कौआ, और केवल सांप सीढ़ी खेल से अपना मनोरंजन करते हों। ऐसी जगह रहकर वे कैसी कहानियाँ लिख पाएँगे? इस पृष्ठ पर नीले बक्से में आपसे दो प्रश्न पूछे गए हैं। मान लीजिए कि आप एक चित्रकार या कहानीकार हैं जो इस जगह पर रहती हैं। ऐसी जगह के जीवन पर एक कहानी लिखिए या चित्र बनाइए। क्या आप सोचती हैं कि आपको ऐसी जगह में रहने में मज़ा आएगा? उन पाँच चीज़ों की सूची बनाइए जिनकी कमी ऐसी जगह में सबसे ज़्यादा खलेगी।
भारत में Vividhta. भारत विविधताओं का देश है। हम विभिन्न भाषाएँ बोलते हैं, विभिन्न प्रकार का खाना खाते हैं, अलग-अलग Tyohaar मनाते हैं और भिन्न-भिन्न धर्मों का पालन करते हैं। लेकिन गहराई से सोचें तो वास्तव में हम एक ही तरह की चीजें करते हैं, केवल हमारे करने के तरीके अलग हैं। इस पृष्ठ पर यह बताया गया है कि भारत के लोग विविध तरीकों से कुछ काम करते हैं। यहां उनमें से एक तरीका बताया है, आप दो और तरीके लिखिए। पहला, प्रार्थना करना यानी इबादत करना। इसके लिए भक्ति गीत गाए जाते हैं। और क्या किया जाता है? दो रिक्त स्थान भरें। शादी करना, इसके लिए अदालत के रजिस्टर में दस्तखत किए जाते हैं। दो और तरीके से शादी की जाती है, रिक्त स्थान में भरें। विभिन्न प्रकार के कपड़े पहनना। मणिपुर में औरतें फनैक पहनती हैं। विभिन्न प्रकार के कपड़े पहनने के संदर्भ में दो रिक्त स्थान दिए गए हैं, उन्हें भरें। अभिवादन करना। झारखंड के आदिवासी एक दूसरे को जोहार कहकर अभिवादन करते हैं। यहां दो रिक्त स्थान दिए गए हैं, उन रिक्त स्थानों को अभिवादन के संदर्भ में भरें। चावल पकाना, मीट या सब्जी डालकर बिरयानी पकाना। यहां दो रिक्त स्थान दिए गए हैं, उनमें चावल पकाने के तरीकों के बारे में लिखें। पृष्ठ नौ। हम Vividhta को कैसे समझें? करीब दो सवा दो सौ वर्ष पहले जब रेल, हवाई जहाज, बस और कार हमारे जीवन का हिस्सा नहीं थे, तब भी लोग संसार के एक भाग से दूसरे भाग की यात्रा करते थे। वे पानी के जहाज में घोड़ों व ऊंट पर बैठकर जाते या फिर पैदल चलकर।
अक्सर ये यात्राएँ खेती और बसने के लिए नई जमीन की तलाश में या फिर व्यापार के लिए की जाती थीं। चूँकि यात्रा में बहुत समय लगता था, इसलिए लोग नई जगह पर अक्सर काफी लंबे समय तक ठहर जाते थे। इसके अलावा सूखे और अकाल के कारण भी कई बार लोग अपना घर बार छोड़ देते थे। उन्हें जब पेट भर खाना नहीं मिलता था तो वे नई जगह जाकर बस जाते थे। कुछ लोग काम की तलाश में और कुछ युद्ध के कारण घर छोड़ देते थे। लोग जब नई जगह में बसना शुरू करते थे तो उनके Rehan-Sehan में थोड़ा बदलाव आ जाता था। कुछ चीजें वे नई जगह की अपना लेते थे और कुछ चीजों में वे पुराने ढर्रे पर ही चलते रहते थे। इस तरह उनकी भाषा, भोजन, संगीत, धर्म आदि में नए और पुराने का मिश्रण होता रहता था। उनकी संस्कृति और नई जगह की संस्कृति में आदान प्रदान होता और धीरे-धीरे एक मिश्रित यानी मिली-जुली संस्कृति उभरती। अगर अलग-अलग क्षेत्रों का इतिहास देखें तो हमें पता चलेगा कि किस तरह विभिन्न सांस्कृतिक प्रभावों ने वहां के जीवन और संस्कृति को आकार देने में योगदान किया है। इस तरह से कई क्षेत्र अपने विशिष्ट इतिहास के कारण Vividhta संपन्न हो जाते थे। ठीक इसी प्रकार लोग अलग-अलग तरह की Bhaugolik स्थितियों से किस प्रकार सामंजस्य बैठाते हैं, उससे भी Vividhta उत्पन्न होती है। उदाहरण के लिए समुद्र के पास रहने में और पहाड़ी इलाकों में रहने में बड़ा फर्क है। न केवल वहां के लोगों के कपड़ों और खान-पान की आदतों में फर्क होगा, बल्कि जिस तरह का काम वे करेंगे वे भी अलग होंगे। शहरों में अक्सर लोग ये भूल जाते हैं कि उनका जीवन उनके भौतिक वातावरण से किस तरह गहराई से जुड़ा हुआ है। ऐसा इसलिए कि शहरों में लोग विरले ही अपनी सब्जी या अनाज उगाते हैं। वे इन चीजों के लिए बाजार पर ही निर्भर रहते हैं। आइए भारत के दो भागों, लद्दाख और Kerala के उदाहरण के जरिए ये समझने की कोशिश करें कि किसी क्षेत्र की Vividhta पर उसके ऐतिहासिक और Bhaugolik कारकों का क्या असर पड़ता है।
एटलस में भारत का नक्शा देखिए और उसमें ढूंढिए कि ये दोनों क्षेत्र लद्दाख तथा Kerala कहाँ पर हैं। इन दोनों क्षेत्रों की Bhaugolik स्थितियाँ वहाँ के भोजन, Kapdey और व्यवसाय अर्थात पेशे को कैसे प्रभावित करती हैं, उनकी सूची बनाइए। पृष्ठ दस। इस पृष्ठ में सबसे ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। ये लद्दाख है, ऊँचे पहाड़ों वाला रेगिस्तानी इलाका। लद्दाख जम्मू और कश्मीर के पूर्व में पहाड़ियों में बसा एक रेगिस्तानी इलाका है। यहाँ पर बहुत ही कम खेती संभव है, क्योंकि इस क्षेत्र में बारिश बिल्कुल नहीं होती और ये इलाका हर वर्ष काफ़ी लंबे समय तक बर्फ़ से ढका रहता है। इस क्षेत्र में बहुत ही कम पेड़ उग पाते हैं। पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के महीनों में पिघलने वाली बर्फ़ पर निर्भर रहते हैं। यहाँ के लोग एक खास किस्म की बकरी पालते हैं, जिससे पश्मीना ऊन मिलती है। ये ऊन कीमती है, इसीलिए पश्मीना शॉल बड़ी महँगी होती है। लद्दाख के लोग बड़ी सावधानी से इस ऊन को इकट्ठा करके कश्मीर के व्यापारियों को बेच देते हैं। मुख्यतः कश्मीर में ही पश्मीना शॉलें बुनी जाती हैं। यहाँ के लोग दूध से बने पदार्थ जैसे मक्खन, चीज़, जो एक खास तरह का छेना होता है, एवं मांस खाते हैं। हर एक परिवार के पास कुछ गाय, बकरी और याक होती हैं। Registan होने का यह मतलब नहीं कि व्यापारी यहाँ आने के लिए आकर्षित नहीं हुए। लद्दाख तो व्यापार के लिए एक अच्छा रास्ता माना गया, क्योंकि यहाँ कई घाटियाँ हैं जिनसे गुजरकर मध्य एशिया के काफिले उस इलाके में पहुँचते थे जिसे आज तिब्बत कहते हैं। ये काफिले अपने साथ मसाले, कच्चा रेशम, दरियाँ आदि लेकर चलते थे। लद्दाख के रास्ते ही बौद्ध धर्म तिब्बत पहुँचा। लद्दाख को छोटा तिब्बत भी कहते हैं। करीब 400 साल पहले यहाँ पर लोगों का इस्लाम धर्म से परिचय हुआ और अब यहाँ अच्छी खासी संख्या में मुसलमान रहते हैं।
लद्दाख में गानों और कविताओं का बहुत ही समृद्ध मौखिक संग्रह है। तिब्बत का ग्रंथ केसर सागा लद्दाख में काफी प्रचलित है। उसके स्थानीय रूप को मुसलमान और बौद्ध दोनों ही लोग गाते हैं और उस पर नाटक खेलते हैं। इस पृष्ठ पर एक और चित्र दिखाया गया है। ये पश्मीना शॉल बुनती हुई औरतें हैं। पृष्ठ ग्यारह है। Kerala भारत के दक्षिणी पश्चिमी कोने में बसा हुआ राज्य है। ये एक तरफ समुद्र से घिरा हुआ है और दूसरी तरफ पहाड़ियों से। इन पहाड़ियों पर विविध प्रकार के मसाले जैसे काली मिर्च, लौंग, इलायची आदि उगाए जाते हैं। इन मसालों के कारण ये क्षेत्र व्यापारियों के लिए बहुत ही आकर्षक बना। सबसे पहले अरबी एवं यहूदी व्यापारी Kerala आए। ऐसा माना जाता है कि ईसा मसीह के धर्मदूत संत थॉमस लगभग 2000 साल पहले यहां आए। भारत में ईसाई धर्म लाने का श्रेय उन्हीं को जाता है। अरब से कई व्यापारी यहां आकर बस गए। इब्न बतूता ने, जो करीब 700 साल पहले यहां आए, अपने यात्रा वृत्तांत में मुसलमानों के जीवन का विवरण देते हुए लिखा है कि मुसलमान Samudaay की यहां बड़ी इज्जत थी। इस पृष्ठ में ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। ये मछली पकड़ने का चीनी जाल है। वास्को डी गामा पानी के जहाज से यहां पहुंचे तो पुर्तगालियों ने यूरोप से भारत तक का समुद्री रास्ता जाना। इन सभी ऐतिहासिक प्रभावों के कारण Kerala के लोग विभिन्न धर्मों का पालन करते हैं, जिनमें यहूदी, इस्लाम, ईसाई, हिंदू एवं बौद्ध धर्म शामिल हैं। चीन के व्यापारी भी Kerala आए। यहां पर मछली पकड़ने के लिए जो जाल इस्तेमाल किए जाते हैं वे चीनी जालों से हूबहू मिलते हैं और उन्हें चीना वला कहते हैं। तलने के लिए लोग जो बर्तन इस्तेमाल करते हैं उसे चीना चट्टी कहते हैं। इसमें चीन शब्द इस बात की ओर इशारा करता है कि उसकी उत्पत्ति कहां हुई होगी। Kerala की उपजाऊ जमीन और जलवायु चावल की खेती के लिए बहुत उपयुक्त है और वहां के अधिकतर लोग मछली, सब्जी और चावल खाते हैं।
इस पृष्ठ में नीचे एक और चित्र दिखाया गया है। ये Kerala में मनाए जाने वाले Tyohaar ओणम का एक विशेष आकर्षण है, नाव प्रतियोगिता। पृष्ठ बारह। जहाँ Kerala और लद्दाख की Bhaugolik स्थितियाँ एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं, वहीं हम ये भी देखते हैं कि इन दोनों क्षेत्रों के इतिहास में एक ही प्रकार के सांस्कृतिक प्रभाव हैं। दोनों ही क्षेत्रों को चीन और अरब से आने वाले व्यापारियों ने प्रभावित किया। जहाँ Kerala की Bhaugolik स्थिति ने मसालों की खेती संभव बनाई, वहीं लद्दाख की विशेष Bhaugolik स्थिति और ऊन ने व्यापारियों को अपनी ओर खींचा। इस तरह पता चलता है कि किसी भी क्षेत्र के सांस्कृतिक जीवन का उसके इतिहास और भूगोल से प्रायः गहरा रिश्ता होता है। विविध संस्कृतियों का प्रभाव केवल बीते हुए कल की बात नहीं है। हमारे वर्तमान जीवन का आधार ही काम के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाना है। हर एक कदम के साथ हमारे सांस्कृतिक रीति रिवाज और जीने का तरीका धीरे धीरे उस नए क्षेत्र का हिस्सा बन जाते हैं जहाँ हम पहुँचते हैं। ठीक इसी तरह अपने पड़ोस में हम अलग-अलग समुदायों के लोगों के साथ रहते हैं। अपने रोजमर्रा के जीवन में हम मिलजुल कर काम करते हैं और एक दूसरे के रीति रिवाज और परंपराओं में घुल मिल जाते हैं। Vividhta में Ektaa. भारत की Vividhta या अनेकता को उसकी ताकत का स्रोत माना गया है। जब अंग्रेजों का भारत पर राज था तो विभिन्न धर्म, भाषा और क्षेत्र की महिलाओं और पुरुषों ने अंग्रेजों के खिलाफ मिलकर लड़ाई लड़ी थी। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अलग-अलग परिवेशों के लोग शामिल थे। उन्होंने एकजुट होकर आंदोलन किए, इकट्ठे जेल गए और अंग्रेजों का अलग-अलग तरीकों से विरोध किया। अंग्रेजों ने सोचा था कि वे भारत के लोगों में फूट डाल सकते हैं क्योंकि उनमें काफी विविधताएँ हैं और इस तरह उनका राज चलता रहेगा। मगर लोगों ने दिखला दिया कि वे एक दूसरे से चाहे कितने ही भिन्न हों, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी जाने वाली लड़ाई में वे सब एक थे।
इस पृष्ठ पर भारतीय जननाट्य संघ अर्थात इप्टा के सौजन्य से एक कविता प्रस्तुत की गई है। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना, खुशियों में अपनी हम पर आँसू बहा के जाना। सैयाद ने हमारे चुन चुन के फूल तोड़े, वीरान इस चमन में कोई गुल खिला के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। गोली खा के सोए जलियाँ बाग में हम, सूनी पड़ी कब्र पर दिया जला के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। हिंदू और मुस्लिमों की होती है आज होली, बहते हैं एक रंग में दामन भिगो के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना। कुछ जेल में पड़े हैं, कुछ कब्र में गड़े हैं, दो बूंद आँसू उन पर प्यारे बहा के जाना। दिन खून के हमारे प्यारे न भूल जाना, खुशियों में अपनी हम पर आँसू बहा के जाना। पृष्ठ तेरह है। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर भाषण देते हुए पंडित नेहरू देखे जा सकते हैं। ये गीत अमृतसर में हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद गाया जाता था। इस हत्याकांड में एक ब्रिटिश जनरल ने उन शांतिप्रिय निहत्थे लोगों पर खुलेआम गोलियाँ चलवा दी थीं जो बाग में इकट्ठे होकर सभा कर रहे थे। महिला, पुरुष, हिंदू, मुसलमान एवं सिख कितने सारे लोग थे जो अंग्रेजों की पक्षपातपूर्ण नीति का विरोध करने के लिए जमा हुए थे। उसमें से बहुत लोगों की जानें गईं और उससे भी ज्यादा घायल हुए। ये गीत उन्हीं शहीदों की याद में गाया गया था। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान उभरे गीत और चिन्ह Vividhta के प्रति हमारा विश्वास बनाए रखते हैं। क्या आप भारतीय झंडे की कहानी जानती हैं?
स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ही भारत के झंडे की परिकल्पना की गई थी। इस झंडे को सारे भारत में लोगों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ इस्तेमाल किया था। जवाहरलाल नेहरू ने अपनी किताब भारत की खोज में लिखा कि भारतीय एकता कोई बाहर से थोपी हुई चीज़ नहीं है, बल्कि ये बहुत ही गहरी है, जिसके अंदर अलग-अलग तरह के विश्वास और प्रथाओं को स्वीकार करने की भावना है। इसमें Vividhta को पहचाना और प्रोत्साहित किया जाता है। ये नेहरू ही थे जिन्होंने भारत की Vividhta का वर्णन करते हुए अनेकता में एकता का विचार हमें दिया। इस पृष्ठ पर नीले बक्से में आपको एक जानकारी दी गई है। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित हमारा राष्ट्रगान भी भारतीय एकता की ही एक अभिव्यक्ति है। राष्ट्रगान किस तरह से एकता का वर्णन करता है, इसे अपने शब्दों में लिखिए। पृष्ठ चौदह। अभ्यास। एक, अपने इलाके में मनाए जाने वाले विभिन्न त्योहारों की सूची बनाइए। इनमें से कौन से Tyohaar सभी समुदायों द्वारा मनाए जाते हैं? दो, आपके विचार में भारत की समृद्ध एवं विविध विरासत आपके जीवन को कैसे बेहतर बनाती है? तीन, आपके अनुसार अनेकता में एकता का विचार भारत के लिए कैसे उपयुक्त है? भारत की खोज किताब से लिए गए इस वाक्यांश में नेहरू भारत की एकता के बारे में क्या कहना चाह रहे हैं? चार, जलियांवाला बाग हत्याकांड के ऊपर लिखे गए गाने की उस पंक्ति को चुनिए जो आपके अनुसार भारत की एकता को निश्चित रूप से झलकाती है। पाँच, लद्दाख एवं Kerala की तरह भारत का कोई एक क्षेत्र चुनिए और अध्ययन कीजिए कि कैसे उस क्षेत्र की Vividhta को ऐतिहासिक और Bhaugolik कारकों ने प्रभावित किया है। क्या ये ऐतिहासिक एवं Bhaugolik कारक आपस में जुड़े हुए हैं? कैसे? इसी के साथ नौ अध्यायों की इस पुस्तक का पहला अध्याय यहाँ समाप्त हुआ। वाचन बाबला कोछड़, निर्माण वंदना अरिमर्दन, प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.